हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास ट्वेल्व का math chapter four determinants exercise 4.2 का क्वेश्चन नंबर आज हम लोग 8 देखेंगे। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8 हम लोग का क्या कह रहा है, using the property of determinants. हम लोग को किसका यूज करने कह रहा है, प्रॉपर्टी ऑफ determinants का यूज करने कह रहा है। आप चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 8 का 1 है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 8 का 1 है। तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे, हम लोग को ये दिया गया, ये हम लोग को प्रूव करना है, ये दिया गया हम लोग को ये प्रूव करना है। कैसे करेंगे चलिए देखते हैं ध्यान से। जो दिया है सबसे पहले उसको लिख लेंगे, जो दिया है सबसे पहले उसको लिख लेना है। One A A square, one B B square, one C C square. अब क्या करेंगे देखिए इसको, अब हम लोग ध्यान से देखिए, हम लोग को क्या चाहिए ए बी, देखिए A minus B, B minus C कैसे मिलेगा, A minus A minus B. देखिए हम लोग आर वन में क्या करेंगे, आर वन में हम लोग क्या करेंगे, are to minus कर देते हैं। आर वन में are to minus कर देंगे तो ए माइनस बी मिल जाएगा। फिर क्या बी माइनस सी, तो हम लोग क्या करेंगे are to में क्या करेंगे हम लोग, सॉरी are to में आर थ्री माइनस कर देंगे, are to में आर थ्री माइनस कर देंगे तो हम लोग क्या मिल जाएगा, देखिए बी माइनस सी हो जाएगा। आप चलिए यहाँ पे देखेंगे, सॉल्व करेंगे, देखिए R one minus R two क्या होगा, जीरो, क्या हो जाएगा यहाँ पे ए माइनस बी, यहाँ पे क्या हो जाएगा A square minus B square. अब देखिए are to कितना है वन, आर थ्री कितना है वन, तो one minus one, one minus one zero. अब बी, अब फिर क्या है सी, तो क्या हो जाएगा बी माइनस सी। अब यहाँ पे देखते हैं हम लोग का क्या है, are to में क्या है बी स्क्वायर और आर थ्री में क्या है सी स्क्वायर, तो क्या हो जाएगा B square minus C square. नीचे क्या बचा वन सी सी स्क्वायर। अब यहाँ से देखिए आर वन से, आर वन से हम लोग का क्या कॉमन आ जाएगा, आर वन से हम लोग का ए माइनस बी कॉमन आ जाएगा और are to से क्या कॉमन आ जाएगा हम लोग का बी माइनस सी कॉमन आ जाएगा। तो चलिए हम लोग लिख लेते हैं, हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं taking common A minus B और क्या ले रहे हैं हम लोग, एंड हम लोग क्या ले रहे हैं B minus C from R one से एंड are to. यहाँ पे हम लोग ए माइनस बी किससे ले रहे हैं आर वन से, और बी माइनस सी किससे ले रहे हैं are to से। तो चलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा हम लोग का, ध्यान से देखेंगे हम लोग, ए माइनस बी किससे बाहर आया हम लोग का, सबसे पहले आर वन से बाहर है, तो क्या बचेगा यहाँ जीरो वन, यहाँ पे क्या बचेगा देखिए A square minus B square, तो हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं ए माइनस बी और एक बार ए प्लस बी, तो ए माइनस बी बाहर आ गया, क्या बचेगा ए प्लस बी, ठीक है।
ये फॉर्मूला एक, अगर आपको नहीं पता तो मैं साइड में छोटा सा लिख दे रहा हूँ फॉर्मूला। फॉर्मूला हम लोग का A square minus B square क्या होता है हम लोग का, ए, ए माइनस बी और ए प्लस बी हम लोग का क्या है फॉर्मूला है। इसी फॉर्मूला से हम लोग ने देखिए इसको तो बाहर कॉमन चला गया और ये बच गया। अब यहाँ पे देखिए जीरो, यहाँ से बी माइनस सी कॉमन गया ना, बी माइनस सी कॉमन, यहाँ तो जीरो बचेगा, यहाँ पे कितना बचेगा वन, और यहाँ पे B plus C, same same formula आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्या बचेगा वन सी सी स्क्वायर। अब यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे देखिए A minus B, A minus B, B minus C. अब इसको हम लोग क्या करेंगे एक्सपैंड कर देंगे। तो देखिए इस, इसको लेने का तो कोई फायदा नहीं होगा, क्योंकि देखिए जीरो लेंगे, इसको छिपाएंगे, इसको छिपाएंगे, बाद में मल्टीप्लाई होगा जीरो से तो जीरो हो जाएगा। अब देखिए इसको भी लेने से कोई फायदा नहीं, क्यों क्यों नहीं लेंगे, क्योंकि अगर हम लोग इसको लेंगे तो जीरो लेना पड़ेगा, जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे तो सब क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा। इसीलिए हम लोग क्या करेंगे इसको ले रहे वन लेंगे, ठीक है, ये इसको लेंगे, ये छिपेगा, इसको छिपाएंगे, इसको छिपाएंगे, क्या बचेगा केवल यहाँ पे देखिए वन वन ऊपर वाला बचेगा वन वन, और यहाँ पे ए प्लस बी और यहाँ पे बी प्लस सी, ये हम लोग का बचा। अब चलिए इसको सॉल्व करेंगे, क्या हो जाएगा देखते हैं, A minus B, B minus C into one. अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, बी प्लस सी को मल्टीप्लाई करेंगे वन से तो क्या आ जाएगा हम लोग का, ये हम लोग को क्या आ जाएगा B plus C, minus sign आएगा। आप देखिए इधर मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे ए प्लस बी आ जाएगा। चलिए इसको मैं आपके लिए नेक्स्ट पेज में लिख देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। चलिए मैंने आपके लिए लिख दिया ए माइनस बी, फिर B minus C into one, फिर B plus C minus A plus B. चलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा देखते हैं, A minus B, B minus C. अब यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लोग का वन है, यहाँ पे क्या हो जाएगा देखिए बी प्लस सी, यहाँ पे क्या होगा minus into plus minus A, minus into plus minus B. अब यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा हम लोग का A minus B, B minus C into one. यहाँ पे देखिए बी से B cancel, plus B minus B cancel, क्या बचा हम लोग का सी माइनस ए। अब यहाँ पे हम लोग A minus B, B minus C multiply कर देंगे, क्या जाएगा सी माइनस ए, जो कि हम लोग को प्रूव करना था। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए A minus B, B minus C और सी माइनस ए, ये क्या चीज़ हम लोग को यही प्रूव करना था। देखिए A minus B, B minus C, C minus A, ये हम लोग को प्रूव करना था, ये हम लोग का प्रूव हो गया, हम लोग का क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा। सो स्टूडेंट वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.